नमस्कार, कुईखिंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि शोपी अप पर अगर आप किसी भी समान या प्रोडक्ट को काट में एड़ किये हुए हैं तो उसको आप कैसे डिलीट कर सकते हैं इस वीडियो को देखते रहिए तो चलिए स्वागत हैं तो शोपी अप से किसी भी समान या प्रोडक्ट को काट से डिलीट करने के लिए हटाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में सोपी अप को ओपन करना है open करने के बाद उपर में आपको एक यहाँ पर card का option दिखेगा यहाँ पर आपको एक shopping का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आप जो भी समान या product को card में add किये होंगे उसके उपर में आपको एक Edit का Option मिलेगा तो आपको इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक Similar का Option मिलेगा उसके बाद आपको एक Delete का Option मिलेगा अब यहाँ से आपको किसी भी समान को यहाँ पर किसी भी Product को कार्ट से डिलीट करने के लिए रिमूब करने के लिए आपको डिलीट पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप जो प्रोड़क्ट कार्ट में आयर था यहां से डिलेट हो गया है हट गया है तो इस तरह से आप किसी भी समान या प्रोडक्ट को काट से हटा सकते हैं डिलेट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद